तो दोस्तों आ चुका हूँ एक और ट्रेंडिंग रील्स ट्यूटोरियल लेकर। दोस्तों इस भाई ने अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट पर सेम इसी टाइप का रील्स अपलोड करके अपने अकाउंट को देख लो कितना ज़्यादा ग्रो कर लिए है। तो आज आप लोग को सेम इसी टाइप का रील्स एडिटिंग सिखाऊंगा, आप लोग कैसे ऐसा रील्स एडिट कर सकते हो। तो आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करते हो तो आप लोग ऐसा रील एडिट कर पाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ओके तो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को अपने वीएन एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो यहाँ से वीएन एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आप सभी को एक एड आएगा, तो इसको स्किप करना है। तो यहाँ से देख लो अपने आप स्किप हो जाएगा। एंड नीचे प्लस पर टैप कर कर न्यू प्रोजेक्ट पर टैप करना है। अब आपको अपने जिस भी वीडियो को एडिट करना होगा उसको आप लोग सिलेक्ट कर लेना। एंड दोस्तों इसको सिलेक्ट करने के बाद आप सभी को सबसे पहले इसको रोटेट करना है। तो नीचे आप सभी को खोजना है रोटेट वाला ऑप्शन एंड एक बार टैप करिएगा तो कुछ स्टेप से हो जाएगा। तो जब इतना हो जाएगा तो अब आपको क्या करना है, एंड सबसे पहले लास्ट में आ जाना है एंड इसको यहाँ से डिलीट कर देना है जो फालतू का पार्ट है। अब आपको शुरू में आ जाना है एंड नीचे आप सभी को यहाँ पर टैप करना है और वीडियो एंड फोटो पर टैप कर कर आप सभी को एक यहाँ से ग्रीन ये वाला दूंगा, ग्रीन फेड वाला। तो इसका लिंक मैं आप सभी को टेलीग्राम पर दूंगा, आप लोग जाकर डाउनलोड कर लेना एंड वहाँ पर ज्वाइन भी कर लेना। अब नीचे आप सभी को एक फील वाला ऑप्शन होगा तो फील पर टैप कर देना है एंड जो इसका लेयर है इसको यहाँ से खींच कर यहाँ से अपने वीडियो के लेयर के हिसाब से कर देना है, देख लो। एंड अब आप सभी को एक नीचे क्रोमा का ऑप्शन शो होता है तो क्रोमा में जाना है एंड देख लो। एंड जो इसका एनसीटी है इसको यहाँ से हंड्रेड कर देना और कुछ नहीं करना है, इसको डन कर देना है। तो आप लोग देख लो एक बार इसको मैं यहाँ से प्ले करता हूँ तो आप सभी को साउंड सुनाई नहीं देगा। तो देख लो कुछ स्टेप से अपना वीडियो एडिट हुआ है। तो अब क्या करना है, कुछ इमेजी को ऐड करना है, इमोजी। तो आपको टेक्स्ट में जाकर यहाँ से आप सभी को कोई सा भी यहाँ से ये आप सभी को कोई सा भी आप लोग इमोजी सेलेक्ट कर लेना। तो मैं ये वाला रखता हूँ यहाँ से ये वाला। अब ना यहाँ से देख लो, यहाँ से कलर वाला ओवल होगा उसी में जाना है एंड आप सभी को यहाँ से शेडो पर टैप कर कर आप सभी को वाइट कलर को सिलेक्ट कर लेना है एंड जो इसका ब्लर रेडियस है इसको हाई कर देना है सौ एंड अब इसको डन कर देना है और साइज को अपने हिसाब से कर लेना है एंड इसको ऊपर के साइड में लगा देना है। तो देख लो कुछ स्टेप से एंड यहाँ पर हो जाएगा। अब देख लो यहाँ से एंड इमोजी का भी लेयर आप सभी को यहाँ से खींचकर हंड यहाँ से जितना दूर आपका वीडियो है उतना दूर कर देना। अब आपको लिरिक्स वाला सॉन्ग एड करना है तो फिर से यहाँ पर जाकर वीडियो एंड फोटो पे चले जाना है। अब उसको आप लोग डाउनलोड कर लेना, आप लोग को जहाँ पर आप लोग जाकर यूट्यूब से डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों एक बार इसको यहाँ से आप सभी को इसको मैं यहाँ से ऐड कर लेता हूँ, देख लो। एंड अब इसको यहाँ से नीचे के साइड में कर देना है। अब नीचे आप सभी को एक यहाँ से ब्लेंडिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, देख सकते हो। एंड ब्लेंडिंग में जाकर इसको स्क्रीन कर देना है एंड स्क्रीन करने के बाद अब इसको डन कर देना है। अब आप लोग इसको हल्का से ऐसे जूम कर लेना एंड यहाँ पर लगा देना। तो देख लो यहाँ से अपना सॉन्ग लॉक चुका है, तो इसको हल्का सा और जूम कर देता हूँ एंड यहाँ पर आप लोग जूम कर कर देख सकते हो, देख सकते हो कुछ स्टेप्स अपना वीडियो। एंड अब आपको यहाँ से बैक कर देना है और देख लो सब कुछ यहाँ से बस यहाँ से कुछ स्टेप से एंड वीएन एप्लीकेशन में बस इतना ही काम करना था।
अब क्या करना है, अब आप सभी को इस यहाँ से अब इसको एक्सपोर्ट करना है। तो देख सकते हो कोने में तीर वाला आइकन है, तो इस पर टैप कर कर यहाँ से बीट रेट को यहाँ से लगभग यहाँ से फिफ्टी कर देना है एंड अब इसको डन कर देना है। तो अब ये आपके गैलरी में सेव होगा, तो आप लोग को थोड़ा सा वेट करना है तब तक एक्सपोर्ट होता है जब तक। ओके तो दोस्तों इसको एक्सपोर्ट हो जाने के बाद आप लोग देख लो। एंड अब आपको सिंपल से आप सभी को कोई सा भी आप लोग वीपीएन कनेक्ट कर लेना। उसके बाद आप सभी को कैपकट एप्लीकेशन को ओपन करना है, तो ये आप लोग जाकर गूगल से डाउनलोड कर लेना है एंड आपको न्यू प्रोजेक्ट पर टैप कर देना है। अब न्यू प्रोजेक्ट पर टैप करने के बाद आप लोग जो वीडियो को सेव किए हो यहाँ से ऐड कर लेना। अब सबसे लास्ट में आ जाना है एंड यहाँ से एंडिंग पार्ट होगा तो इसको यहाँ से डिलीट करना है। अब शुरू में आ जाना है एंड दोस्तों शुरू में आने के बाद देख लो नीचे यहाँ से बहुत सारा ऑप्शन शो होता है, तो आपको इसी में एक इफेक्ट वाला ऑप्शन होगा, तो वहाँ पर जाकर वीडियो इफेक्ट में जाना है। और वीडियो इफेक्ट में जाने के बाद आप सभी को थोड़ा सा वेट करना है तब तक ये लोडिंग होता है। एंड दोस्तों यहाँ से देख लो, यहाँ से एक स्मार्ट शार्पिंग यहाँ से ये ये वाला सिलेक्ट कर लेना है एंड इसको एडजस्ट कर लेना है। तो आप लोग अपने हिसाब से इसको बढ़ा या घटा सकते हो, तो देख लो आप लोग कर लेना अपने हिसाब से एंड रेंज को अपने हिसाब से रख लेना। तो देख लो इसको हल्का से यहाँ से आप लोग फिफ्टी रख सकते हो, तो इसको फिफ्टी एंड यहाँ से फिल्टर को आप लोग देख लो अपने हिसाब से रख सकते हो, जितना लाइट चाहिए उतना। तो इसको भी फिफ्टी प्लस आप लोग रख लेना सिक्सटी एंड अब इसको डन कर देना है। तो दोस्तों इतना हो जाने के बाद अब इसको क्लियरली यहाँ से डन कर देना है एंड जो इसका यहाँ से साइज इसका लेयर है वीडियो के हिसाब से आप लोग रख लेना। तो देख लो वीडियो में एच डी आर इफेक्ट आ चुका है शार्पनिंग, तो देख लो कितना अच्छा लग रहा है। तो अब क्या करना है, अब आप सभी को ना यहाँ से फिर से वीडियो इफेक्ट में जाना है एंड वीडियो इफेक्ट में जाने के बाद आप सभी को एक यहाँ से एड्स ग्लो का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ से देख लो ये वाला है, तो इस पर एडजस्ट करना है इसको। तो इसको यहाँ से आप लोग फिफ्टीन कर देना है, यहाँ से फिफ्टीन आप लोग ट्वेंटी भी रख सकते हो, आप लोग देख लेना अपने हिसाब से। एंड अब इसको भी डन कर कर जो इसका भी यहाँ से लेयर है उसको आप सभी को यहाँ से रख लेना अपने वीडियो के हिसाब से। तो देख लो एंड दोस्तों अब एक बार इसको मैं आप सभी को प्ले कर कर दिखाता हूँ, यहाँ से आप लोग जूम भी कर सकते हो। तो देख लो सेम इसी टाइप का अपना वीडियो एडिट हुआ है। एंड अब क्या करना है, अब इसको एक्सपोर्ट करना है। तो देख लो ऊपर के साइड में कोने में तीर वाला आइकन पर टैप करना है, तो आपका एक्सपोर्टिंग चालू हो जाएगा। तो देख लो यहाँ से अब ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो I hope कि वीडियो आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ यार वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।